जय श्री कृष्ण। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। दोस्तों, आज मैं आपको कार्तिक मास महात्म के तैतीसवें अध्याय की कथा सुना रहा हूँ। राजा पृथु कहने लगे कि हे नारद, कार्तिक के व्रत के उद्यापन की विधि भी कहिए, क्योंकि आप सर्वज्ञ हैं। नारद जी कहने लगे कि कार्तिक के व्रत के उद्यापन की विधि सुनिए। कार्तिक शुक्ला चतुर्दशी को व्रत की संपूर्णता के लिए उद्यापन करें। घर के अंदर गोबर का चौका लगावें, तुलसी के ऊपर मंडप बनावें, द्वारों पर मिट्टी के चार द्वारपाल बनावें, जिनका नाम सुशील, पुण्यशील, जय और विजय रखें। तुलसी के पास ही मनोहर सर्वतोभद्र बनावें, उनके पास पंचरत्न युक्त कलश रखें। फिर स्वस्ति वाचन करके गणेश आदि देवताओं का पूजन करें। शंख, चक्र और गदा धारण किए हुए तथा रेशमी पीत वस्त्र युक्त लक्ष्मी सहित भगवान का पूजन करें। द्वारपालों सहित मंडल में इंद्र आदि देवताओं का पूजन करें। भगवान द्वादशी को जागे, त्रयोदशी को देवताओं ने स्तुति की, चतुर्दशी को देखे गए और पूजे गए, इसलिए चतुर्दशी को पूजन उद्यापन करना चाहिए। सोने की भगवान की मूर्ति बना षोडशोपचार विधि से भगवान की पूजा करें। फिर सैया दान करें। सफेद वस्त्र, तकिया, दुपट्टा, खड़ाऊ, छत्र, दीप, सीसा, कुमकुम, लौंग, इलायची, गोरोचन, कस्तूरी, बिंदी, सुगंधित पान, वीणा, माला, मिष्टान, अंगूरी नत यदि और कोई प्रिय वस्तु हो तो वह भी और सुंदर भोजन यह सैयादान के अंग हैं। इन सब चीजों के सहित सैयादान भगवान राधा दामोदर के नाम से करें, क्योंकि कार्तिक में भगवान का राधा दामोदर नाम होता है। साथ ही यह प्रार्थना की कि जैसे भगवान लक्ष्मी नारायण की सैया सूनी नहीं रहती, वैसे ही मेरी सैया भी सूनी ना रहे। और फिर तिल व खीर से हवन करें। विष्णु की प्रसन्नता के लिए, देवताओं की और शांति के लिए कात्यायनी देवी का हवन कर दक्षिणा देकर ब्राह्मण को प्रणाम करें। फिर देविया तुलसी और गौ का पूजन करें। व्रत के उपदेश देने वाले की स्त्री सहित पूजा और स्तुति करें। इस व्रत के करने से मेरे सात जन्मों के पाप नाश हों, संतति स्थिर रहे, मनोरथ सफल हो, देह के अंत में विष्णु लोक की प्राप्ति हो। पूर्णमासी के दिन यथाशक्ति एक या तीस ब्राह्मणों को भोजन करावे, गौ तथा गुरु पूजा के अर्पण करें, शाक मूल फल का दान करें, द्वारपाल कौवे, बिल्ली, चूहा, कुत्ता, चांडाल इनको अन्न देवें। फिर हाथ जोड़कर भगवान से प्रार्थना करें, हे भगवान, मेरी संपूर्ण कामनाएं पूर्ण करो, मैं आपको नमस्कार करता हूँ। इस प्रकार प्रार्थना करके भगवान लक्ष्मीपति को अर्घ देवें और कहें कि हे देवेश, लक्ष्मी सहित अर्घ ग्रहण करो।
जिनके स्मरण मात्र से तप, यज्ञ, क्रिया थोड़ी भी संपूर्ण हो जाती है, उन अच्युत भगवान को मैं नमस्कार करता हूँ। कई भक्तजन भगवान की प्रसन्नता के लिए अपने घरों में दीपमाला भी करते हैं। ब्राह्मणों को खीर आदि का भोजन कराकर दक्षिणा देवें, फिर मित्रों तथा बांधवों युक्त आप भी भोजन करें। नारद जी कहते हैं कि जो कोई इस व्रत को और इसके उद्यापन को इस विधि से करता है उसको विष्णु लोक प्राप्त होता है। इति श्री कार्तिक मास महात्म 33वां अध्याय संपूर्ण। बोलो कार्तिक मास महात्म की जय, बोलो विष्णु भगवान की जय।